Hello viewers, कैसे हैं आप सब। मेरी किचन Shaluzlovebook में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आलू शिमला मिर्च की टिक्की बनाना सिखाऊंगी। तो विंटर सीजन है, टिक्की खाना सभी को अच्छा लगता है और सभी के घर में एक बार तो बनती ही है। तो आप ये टिक्की भी बनाकर देखिए। आलू की टिक्की तो बहुत खाई होगी, पर आलू शिमला मिर्च से बनी टिक्की आपने शायद ही खाई हो। आइए मैं दिखा देती हूँ किस तरह से इसको बनाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम के करीब शिमला मिर्च ली है और ये देखिए इसको मैंने वॉश कर लिया है अच्छे से और इसकी कैप को इस तरह से हम रिमूव करेंगे और इसके अंदर के जो बीज वगैरह हो उसको आप इस तरह से निकाल दीजिए नाइफ की हेल्प से। ये देखिए इस तरह से सभी को हम हॉलो कर लेंगे। और ये जो आप कैप देख रहे हैं इसके अंदर जितनी भी शिमला मिर्च है इसको आप किसी और नाश्ता या सब्जी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो सारी शिमला मिर्च को मैंने इसी तरीके से ये देखिए हॉलो कर लिया है, सभी को मैंने कट कर लिया है। तो अब इसके लिए हम फिलिंग बनाएंगे और फिलिंग को हम इसके अंदर भरेंगे। किस तरह से क्या करना है मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसके अंदर भरने के लिए सबसे पहले मैंने आलू लिए हैं, लगभग 4 ही मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। यहाँ पर उसको मैंने यहाँ पर मैश करके रखा है। तो ये देखिए, आप चाहें तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले साथ ही हरी मिर्च और अदरक ऐड करेंगे। तो 2 हरी मिर्चों को बारीक काट कर मैं ऐड कर रही हूँ। इसके साथ ही अदरक हम ऐड करेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इससे। इसके साथ ही इसमें थोड़ा सा रेड चिली पाउडर आप ऐड कर दीजिए। गरम मसाला पाउडर हम ऐड करेंगे, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो रेड चिली पाउडर स्किप कर दें और हरी मिर्च भी स्किप कर दें। 1 चम्मच के करीब नमक डाला है मैंने। अब ये देखिए हाफ टी स्पून मैं डाल रही हूँ मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर पाउडर और बहुत सारा हरा धनिया। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और बस ये हमारी स्टफिंग शिमला मिर्च में भरने के लिए रेडी हो जाएगी। तो टिक्की बनाने का बहुत ही अलग और बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। तो ये देखिए आप देख सकते हैं मिक्सचर को अच्छे से हमें इस तरह से हाथों से मिक्स करना है। ये देखिए यहाँ पर मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसे अब हमें भरना है। तो शिमला मिर्च के अंदर अच्छे से आप इसको स्टफ कर दीजिए। पर फ्रेंड्स आलू भरने से पहले ये देखिए मैं थोड़ा सा नमक लगा रही हूँ। तो सारी शिमला मिर्चों के अंदर एक चुटकी के करीब आप नमक लगा लीजिए। तो एक चुटकी नमक मैंने सभी शिमला मिर्च के अंदर लगा दिया है। ये देखिए इस तरह से इनर वॉल्स पर आप लगा दीजिए। ऐसा करने से क्या होगा, एक तो शिमला मिर्च गलेगी अच्छे से, जल्दी गलेगी और साथ ही अंदर से फीकापन नहीं लगेगा। जब आप इस टिक्की को खाएंगे तो आपको फीकापन नहीं लगेगा, वरना आप कितना भी नमक डाल दीजिए मिक्सचर के अंदर आपको टिक्की फीकी फीकी सी लगेगी। तो ये देखिए नमक लगा दिया मैंने। अब ये देखिए अच्छी क्वांटिटी में इस तरह से स्टफिंग ले लीजिए हाथों में और शिमला मिर्च के अंदर हम स्टफ करेंगे। अगर आपके आलू में बहुत ज़्यादा पानी है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है और बहुत पनीला है अगर आपका आलू, तो आप एक काम कर सकते हैं, आलू के मिक्सचर में आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर या फिर ब्रेड क्रम्स मिक्स कर सकते हैं और उसके बाद में अच्छे से मिक्स करके आप शिमला मिर्च के अंदर फिल कर लीजिए। तो मिक्सचर जो है आलू का वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर ड्राई नहीं होगा तो क्या होगा कि ये फिलिंग अंदर से बाहर आ जाएगी और काफ़ी जब आप इसको सेकेंगे तो एकदम छिटक के और ठीक से सेक नहीं पाएंगे और अच्छी शेप नहीं आएगी। तो आलू को बहुत अच्छे से सूखा होना बहुत ज़रूरी है, एकदम मिक्सचर आपका ड्राई होना चाहिए।
तो ये देखिए इस तरह से सारी शिमला मिर्च को आप भरकर रेडी कर लीजिए। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एज ए साइड डिश भी इंजॉय कर सकते हैं, रोटी या पराठे के साथ भी इसको इंजॉय किया जा सकता है। ये देखिए अब मैं आपको इसको काट कर दिखा रही हूँ। ये देखिए इसको इस तरह से राउंडल्स में आप कट कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से आप इसको राउंडल्स में, रिंग्स में कट करना है हमें। मोटी या पतली काटना आप पर डिपेंड करता है, पर आप इसको बहुत मोटा ना काटें, थोड़ा पतला ही रखें। तो लगभग हाफ इंच के टुकड़ों में इसकी चौड़ाई में मैंने इसको कट किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर शिमला मिर्च को हमने कट करके रेडी कर लिया है और ये देखिए मैंने इसको प्लेट में रख लिया है। अब इसे हमें फ्राई करना होगा, तो बहुत कम तेल में हम इसे फ्राई करेंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने डाला है तेल। तो मैं यहाँ पर सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ, आप रिफाइंड ऑयल में इसको सेक सकते हैं। ये देखिए तेल को अच्छा गर्म कर लीजिए और एक एक करके हम इसमें टिक्की रखेंगे। तो जितना बड़ा भी आपका पैन हो उतने आप पीसेज इसमें डाल सकते हैं सेकने के लिए। और इसे हमें मीडियम हाई फ्लेम पर सेकना है, बीच बीच में आप आंच भी कम करते जाएं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि नीचे से ये अच्छे से सिक जाए और जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएगा तब इसको पलटकर हम दूसरी साइड से भी सेकेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का कलर आना शुरू हो गया है। ये देखिए, तो एक साइड से ये सिक चुके हैं, तो आप इसको इस तरह से फ्लिप कर दीजिए। बहुत कम तेल में ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। और जैसा मैंने आपको बताया, आप इसको एज ए स्नैक भी इंजॉय कर सकते हैं, जैसे हरी चटनी के साथ या फिर केचप के साथ भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और साथ ही ये आप इसको साइड डिश की तरह भी इंजॉय कर सकते हैं, जैसे रोटी पराठे के साथ आप इसको बड़ा बढ़िया स्पाइसी सा मिक्सचर आप बनाकर और शिमला मिर्च के अंदर भरें तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो दाल चावल के साथ आप इसको खाएं, एक एक पीस आप बाइट लेते जाएं, बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए दूसरी साइड से भी मैंने इसको सेक लिया है। अब मैं इसको प्लेट में निकाल रही हूँ। तो ये देखिए हमारा आलू शिमला मिर्च की टिक्की बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और आप इसको एज it is सर्व कीजिए, एकदम गर्मा गर्म आपको इसको सर्व करना है। आप इसको इमली की चटनी के साथ या फिर हरी चटनी के साथ, कोरिएंडर मिंट चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, या फिर केचप के साथ भी इसको खाया जा सकता है। तो जैसे मन आए आप इसको डेकोरेट कीजिए और इसको आप सर्व कीजिए। मैं यहाँ पर इसको थोड़ी सी बेसन भुजिया साथ ही थोड़े से केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। तो आप भी अपनी क्रिएटिविटी यूज़ कीजिए और इसको बनाइए, खाइए। कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी लिखकर ज़रूर बताइएगा। लास्ट में चाहें तो थोड़ा सा ऊपर से आप सैंडविच मसाला या फिर चाट मसाला स्प्रिंकल कर सकते हैं और खाने में ये बहुत अच्छी लगता है। ये देखिए देखने में भी बहुत मज़ेदार है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप इसको बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए।